विशे पर बात करेंगे, रूठा राठी, बहुत सारे लोग कभी भी इससे बाहरे नहीं आपाते हैं, कभी कोई रूठ जाता है, कभी किसी को मिना, कभी किसी को मिना, और तो और बच्चों में भी यादत आ जाती है, तो ये कौन लोग होते हैं जिने दूसरों की इतनी आपनी के विशेश संदर में बात करें के मंगल दोश शुरू में एकदम लडाई में करवाता यह पहले रोठा-राथी से बाद शुनो होती है जरासी बात पे बिदक गए बहुत बहुत गुस्सा बहुत गुस्सा बहुत गुस्सा कारण क्या दाल में नमक कम था कि इवन शादी से पहले भी जब मानीजे प्रेम संबंद होता है यह शादी तै होने से होने के बीच का जो कोट्षिप पीरेड होता है उस समय भी जब सबसे जादा आनंद लेना चाहिए बच्चों को उस वक्त में भी फोन पर रोठा-राथी होती है लडाई हो जाती है छोट मंगल का राहु का यशनी का यह प्रभाव है और यह मान के चलिए कि यदि आप बहुत छोटे-छोटे मुद्दों पर जगड रहे हैं तो यह जगड़ा आगे जाकर बहुत बढ़ जाएगा या तो इसे कंट्रोल कर ले या विवा कैंसल कर ले क्योंकि कहीं ने कहीं यह परशान कर रहा है अभीसे आगे जाकर तो यह और ज्ञड़ा परशान करेंगा कि एकड़े आता है जब मनाने ओनाने का जादा मन नहीं करता पुरुट गए तो जाओ तुन ठीक है शुरू में बड़ा मन करता है रूठने मनाने का लेकिन दीरे दीरे जी का जंजाल लगने लगता ही अदर नहीं घाना मत कहो ऐसी इस्थिति आ जाती है तो ये मंगल दोश बहुत बुरी इस्थिति आगे पैदा करें इससे पहले यदि शादी होने से पहले ही दे आगे हैं तब या तो कंट्रोल करिये खुद को और खुद को कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा आपको वैवार में सतर खोना पड़ेगा कुछ उपाए मैं बता दूगा उससे चीजी ठीक होगी और यदि कंट्रोल नहीं हो पा रहा है तो एक बोल्ड डिसेशन लिजे और अपने घर के बुज़र्गों से कहिए कि निभ नहीं पा रही है विवाह करना श्रेकर नहीं रही कर इस विशह पर आगे चर्चा इसलिए भी जरूरी है क्योंकि ये आदद में बच्चों में भी आती है और घर के बुजर्गों और बड़ों में भी आती है और घर के अंदर जबर्दस कलह का महौल बन जाता है क्योंकि मैंने देखा है कि चपल जहां रखी थी वहां नहीं मिली और इस बात पर धंगा मज गया तो यह क्यों हुतार इसको इस रूठा राठी जब शुरू होती है तो मंगल दोश का निवारन करना ऐसे में बेहदार्व शक है क्योंकि यह छोटी छोटी रूठा राठी आगे जाकर बहुत बढ़ जाती है और लड़ाई जगड़े का विक्राल रूप लेने लगती है और इसमें और ज़्यादा समस्या तब आजाती हैं जब बड़े भी कूथ पड़ते हैं चैनलड़की के घर के लोग चैनलड़के के घर के लोग उसके बाद तो जो रायता बिखरता है वो असानी से समेटने में नहीं आता उपाए लिखें क्या ऐसे में करना चाहिए ऐसे में महीने के किसी एक मंगलवार को जो शुक्ल पक्ष में पड़े उसमें तामे के बरतन में मीठी पूरिया रखकर किसी जरूरत मंद को दान कर दिया कीजे और साथी साथ काच के बरतन में दूध का नान भी कर दिया कीजे ये उपाए करने से चीजे बहुत अच्छी होंगी बहुत बेटर होंगी दूसरी चीज ऐसे में आपको क्या करना चाहिए दही से तिलक करकर सोना चाहिए दिखाई नहीं देता दही का तिलक ऐसे आप लगाएंगे और दिखाई नहीं देता लेकिन ये लाब बहुत देने लगता है कुछ ऐसा रूठना भी होता है कि लोग घर तक छोड़ कर जाने की बात करते हैं आज का महल तो ऐसा हो गया है कि लोगों के मन में पतानी क्या चलता रहता है उनकी स्टेट अफ डिपरिशन क्या है वो जिद्गी छोड़ने की बात करने लगते हैं तो वहां क्या उपाए करने होंगे या वहां क्या प्रकॉशन्स लेने होंगे इसके विश्य में बात कर रहा हूं मैं बात बहुत गंभीर कर रहा हूं इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा लेकिन इससे पहले और हम बात कर रहे हैं ये रूठा राती बहुत बढ़ जाती है तो ये बड़े जगड़े का रोप ले लेती है एक छोटा सा उपाए बता रहा हूं ऐसे सारे लोग या मंगलवार या बुदबार मूंग की डाल का दान जरूर कर दिया करें पती पत्मी अलग-अलग करेंगे तो ज्यादा अच्छा ये दान जरूर कर दिया करें और दूसरी चीज़ ये है या तो वर्ष में एक बार किसी को बकरी गिफ्ट कर दे जो ज़रूरत मंद हो या फिर यदि आपके पास इतना धन नहीं है तो जो व्यक्ति बकरी खरीदेना चाहता है और पालना चाहता है पालने के पॉइंट और से दे लेना चाहता है तो जो मदद आप से बन पड़े उसकी कर दीजेगा फिर्दे से कर दीजेगा फिल्मों में बड़ा अच्छा लगता है रोटना मनाना बहुत सारे गीत इसके उपर होते हैं कोई पहले रूट जाता है तो दूसरा गाना गाता है और गाने के अंत तक आते आते पहला मन जाता है लेकिन आम जंदगी में ऐसा नहीं होता है और एक दो बार हो जाए तो हो जाए लेकिन समाने ता ऐसा नहीं होता अरलम्बे समय तक तो ऐसा किता इन एह होता है कुछ बहुत मज़दार किसम के लोग होते हैं वो अपना रूठना मनाना जारी रखते हैं और बहुत जल्दी अपने रूल में वापिस आ जाते हैं लेकिन ज़ादता लोग उसे हिर्दे से लगा लेते हैं और वो सिती खतनाक होती है तो यदि कोई व्यक्ति रूट जाए घुस्से में पागलाने लग जाए वह कम्या निकालने लग जाए चीखने चिलाने लग जाए तो ऐसे व्यक्ति से कुछे कारे कराने शुरू करती जाए रोजाना सुबह कपड़ा हो रुमान हो जैसा भी हो सफेद कपड़े में उसको थोड़ी सी मिश्री देकर धर्मस्थल पर भेज़ दिया कीजिए चाहे वो उसे वहां बांट दें चाहे वो वहां पर प्रोहिज्ज को दे दें यह एक नियम उनसे बनवा लीजिए और देखिएगा यह सामान तो लगता है, हाल उसके जौब में भी खराब होता है उसके ओफिसमें भी खराब होती है तो यह आपके वेविसाइक जीवनल में भी मिसरी घोलेगी कुछ लोग छोटी छोटी बात पर भयंकर रूट कर जान देनी की बात करते हैं दात पीस्ते हर बेखावू हो जाते हैं इन लोगों का इलिए एक उपाय में जो जरा सा रूट जाते हैं लेकिन भयंकर घुस्से का शिकार होते हैं मरने मारने की बाते करते हैं वैसे ऐसे लोगों को चिकिसे सलहा दिलवा देनी चाहिए क्योंकि ये आगे जाकर एक रोग बन जाता है जब हम छोटी सी बात पर भयांकर रियक्ट करते हैं और चिखना शुरू करते हैं तो ये आगे जाकर निश्चत रूप से एक रोग बनता है फिलान कुछ उपाए बता रहा हूं वो उपाए कीजी दही में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर ऐसे लोगों को नियमे तूप से तिलक करना चाहिए देखे आप स्वम भी तो अच्छा रहना चाहते हैं न इसी लिए स्वम भू तिलक करना शुरू कीजे आपका क्रोध कम होना शुरू होगा दूसी चीज तांबा और चांदी मिलाकर एक कड़ा बनवा लीजे और सुमवार को माता जी के हाथ से अपने दहीने हाथ में उसको धारन कर लीजे एक और उपाह लिखिये ऐसे लोग जब भी घर से जाएं जरा सा मीठा और दही खा के जाएं और जब भी घर को आएं थोड़ा सा मीठा लेकर आएं चाहिए टौफी ही लेकर आएं खाली हाथ ना आएं और आप देखना आपके मन पर बहुत असर पढ़ने लगेगा और जो जरा-जरा सी बात पर छोटी सी रूठा राठी में जो भयंकर लड़ाई होने की संभावनाएं होती हैं वो कम होने लगेगी साथ ही साथ मैं उन दमपत्यों की भी बात करना चाहता हूं जो हमेशा एक दूसरे से मतभेद रखते हैं और वो मतभेद इतना बढ़ जाता है कि वो एक दूसरे से बात भी करना पसंद नहीं करते लेकिन जिन्दगी की गारी ऐसे थोड़ी चलेगी कैसे चलेगी इसका उपाए में बताता हूं लेकि इल्म की इप्तदा है हंगामा इल्म की इंतहा है खामोशी कहने का मतलब यह है कि जब ग्यान आना शुरू होता है तो व्यक्ति बहुत बात करता है शोर मचाता है हंगामा भी करता है लेकिन जब यह ग्यान बहुत बढ़ जाता है तब मनुश जो चीज सीखता है वो यह है खामोशी इल्म की इप्तदा है हंगामा इल्म की इंतहा है खामोशी क्या खुबसूरत बात कहीं इसी बात को याद रखिये